सात सितंबर 2020 को डीआरडीओ ने hypersonic technology demonstrator vehicle HSDTV को APJ Abdul Kalam testing range जो कि व्हीलर आइलैंड बालासोर उड़ीसा से सक्सेसफुली टेस्ट किया। इस टेस्ट की सफलता से इंडिया hypersonic missile को सक्सेसफुली टेस्ट करने वाला दुनिया का चौथा देश बन चुका है। अभी तक इंडिया के अलावा सिर्फ यूएसए, Russia, China ने ही hypersonic missile को टेस्ट किया है। आज हम आपको इंडिया के इसी नई मिसाइल के बारे में बताएंगे, तो स्टार्ट करते हैं फिर। कोई भी मिसाइल जो कि मैक 5 यानी साउंड की स्पीड से 5 गुना तेज चलती है उसे hypersonic missile माना जाता है। सामान्य भाषा में 6100 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से ऊपर की स्पीड को hypersonic बोला जाता है। अपने इसी स्पीड के चलते ही hypersonic missile को दुनिया की सबसे एडवांस्ड डिफेंस टेक्नोलॉजी में से एक माना जाता है। hypersonic missile बैलिस्टिक और क्रूज मिसाइल से बिल्कुल अलग है। बैलिस्टिक मिसाइल्स जैसे कि अग्नि मिसाइल जो कि एक बैलिस्टिक पाथ में उड़ती है और एक काफी ऊंचाई तक जाकर अपने टारगेट की तरफ ग्लाइड करती है। आपको ये जानकर आश्चर्य होगा कि इंडिया की अग्नि 5 मिसाइल अपनी लास्ट स्टेज में मैक 24 की स्पीड से यानी कि 29,500 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से उड़ती है। बैलिस्टिक मिसाइल के फ्लाइट पाथ को आप स्क्रीन पर देख भी सकते हैं अभी। क्रूज मिसाइल जैसे कि निर्भय और ब्रह्मोस जो कि जमीन के पास से उड़ती है, इंडिया की निर्भय क्रूज मिसाइल की स्पीड लगभग 750 टू 850 किलोमीटर पर आवर होती है और ब्रह्मोस मिसाइल की स्पीड मैक 3 यानी कि 3700 किलोमीटर पर आवर होती है। एक hypersonic missile में बैलिस्टिक मिसाइल की स्पीड और एक क्रूज मिसाइल की तरह जमीन के पास से उड़ने की कैपेबिलिटी होती है। इसे आप डायग्राम के द्वारा समझ भी सकते हैं। इसलिए hypersonic missile जिसमें हाई स्पीड और लो एल्टीट्यूड परफॉर्मेंस दोनों होती है, एक बहुत ही खतरनाक वेपन है, क्योंकि ये बहुत तेजी से दुश्मन के एरिया में जा सकती है और दुश्मन इससे तब तक नहीं देख पाती जब तक कि ये अपने टारगेट के बहुत नजदीक न पहुंच जाए। इंडिया के hypersonic missile के बारे में बताने से पहले मैं बाकी देश की हाइपरसोनिक मिसाइल्स के बारे में बताना चाहूंगा। Russia के पास दो हाइपरसोनिक मिसाइल्स हैं। Number 1 Avangard hypersonic glide vehicle HGV है जो कि ऑपरेशनल सर्विस में है। एवनगार्ड को UR-100 ICBM से लॉन्च किया जाता है। ICBM यानी कि इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल, और ये मैक 25 से 27 की स्पीड से ट्रैवल कर सकता है। एवनगार्ड हाइपरसोनिक वेपन सिस्टम की रेंज 6000 किलोमीटर से ज्यादा है। Russia की दूसरी hypersonic missile का नाम जिरकॉन है जो कि मैक 8 से मैक 9 यानी कि 6000 से 9800 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से उड़ती है। जिरकॉन एक स्क्रैमजेट पावर्ड anti-ship missile है जिसे रशियन नेवी के शिप्स में लगाया जाएगा। अमेरिकन hypersonic missile सिस्टम को Boeing X fifty one wave rider नाम से जानते हैं और ये मैक 6 यानी 6400 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से उड़ता है।
इसके अलावा अमेरिका के दूसरे hypersonic सिस्टम को कॉमन hypersonic ग्लाइड बॉडी या CHGB भी कहा जाता है, जो कि अभी भी अंडर डेवलपमेंट है और उसका फर्स्ट टेस्ट मार्च 2020 में हुआ था। CHGB missile की स्पीड मैक 17 यानी 21,000 किलोमीटर पर आवर होगी। अब बात करते हैं अपने पड़ोसी देश China की। चाइनीज hypersonic ग्लाइड व्हीकल को DFZF कहा जाता है और इससे 2019 में चाइनीज आर्मी में शामिल किया गया था। DFZF को DF-17 बैलिस्टिक मिसाइल से लॉन्च किया जाता है। DF-17 एक ऐसी मिसाइल है जिसे hypersonic ग्लाइड व्हीकल्स के लिए ही डिजाइन किया गया है। चाइनीज DFZF की स्पीड मैक 10 यानी 12,300 किलोमीटर पर आवर होती है। अब बात करते हैं Indian hypersonic technology demonstrator vehicle यानी HSTDV की। HSTDV एक वेपन नहीं बल्कि टेक्नोलॉजी डिमॉन्स्ट्रेटर है जिसे DRDO ने बनाया है। HSTDV में स्क्रैमजेट टेक्नोलॉजी का प्रयोग किया गया है। 7 सितंबर 2020 के टेस्ट में HSTDV को अग्नि 1 मिसाइल के बूस्टर पर माउंट किया गया था। लॉन्च के बाद जैसे ही मिसाइल 30 किलोमीटर की ऊंचाई पर पहुंची, HSTDV missile booster से अलग हो गई और अगले 20 सेकंड में ही मैक 6 यानी कि 7400 किलोमीटर पर आवर या 2 किलोमीटर पर सेकंड की स्पीड तक पहुंच गई। मैं आपको ये बताना चाहूंगा कि 7 सितंबर 2020 का ये टेस्ट HSTDV का small duration and low capability test था, क्योंकि 22 नवंबर 2010 को DRDO चीफ VK सारस्वत ने ये बोला था कि HSTDV को मैक 12 यानी कि 14,800 किलोमीटर पर आवर की स्पीड के लिए डिजाइन किया गया है। इसका मतलब मैक 12 की स्पीड वाला HSTDV Chinese DF ZF hypersonic glide vehicle से कहीं ज्यादा तेज उड़ता है। HSTDV के इस सक्सेसफुल टेस्ट से इंडिया ने पूरी दुनिया को ये दिखा दिया है कि इंडिया के पास hypersonic missile बनाने की टेक्नोलॉजिकल कैपेबिलिटी है। DRDO के स्टेटमेंट्स के अनुसार HSTDV को सिविल और मिलिट्री दोनों फील्ड में यूज किया जाएगा। सिविल रोल में HSTDV को छोटे सैटेलाइट्स को स्पेस में लॉन्च करने के लिए यूज किया जाएगा, जिससे सैटेलाइट लॉन्चिंग कॉस्ट आज के PSLV रॉकेट से भी कम होगी। इससे इंडियन स्पेस प्रोग्राम को बहुत फायदा होगा। मिलिट्री सर्विस में HSTDV hypersonic cruise missile की तरह काम करेगी। HSTDV की हाई स्पीड के कारण ये किसी भी multilayered air defence system को नष्ट कर सकती है। HSTDV एक बहुत ही इफेक्टिव anti-ship missile भी बन सकती है, जो कि चाइनीज शिप को डिस्ट्रॉय करने में कामयाब होगी। एक्सपर्ट के अनुसार HSTDV के टेक्नोलॉजी से जो भी मिसाइल बनेगी उसकी मिनिमम रेंज 1000 किलोमीटर से ज़्यादा ही होगी। लास्ट में मैं आपको ये भी बताना चाहूँगा कि HSTDV के अलावा भी इंडियन एक और hypersonic missile पर काम कर रहा है, जो कि ब्रह्मोस 2 है। BrahMos 2 hypersonic cruise missile Russia और इंडिया मिलकर बना रहे हैं। ब्रह्मोस 2 की स्पीड मैक 7 यानी कि 8600 किलोमीटर पर आवर होगी। ब्रह्मोस 2 में एयर ब्रीदिंग स्क्रैमजेट इंजन का यूज किया जाएगा। ब्रह्मोस 2 एक anti-ship missile होगी, जिसे इंडियन नेवी के शिप्स जैसे कि कोलकाता क्लास डिस्ट्रॉयर या नए विशाखापत्तनम क्लास डिस्ट्रॉयर में यूज किया जाएगा। ब्रह्मोस 2 मिसाइल की फर्स्ट टेस्ट फ्लाइट 2020 में होने की उम्मीद है।
आखिर में मैं इतना ही कहना चाहूँगा कि HSTDV hypersonic missile को टेस्ट करके इंडिया ने एक बेहद इंपॉर्टेंट मिसाइल टेक्नोलॉजी में महारत हासिल कर ली है। आने वाले समय में HSTDV India की तीनों सेनाओं में शामिल किया जाएगा और उसके बाद चाइनीज आर्मी इंडिया को अपनी hypersonic missile DFZF से कभी टारगेट नहीं कर पाएगी, क्योंकि इंडिया के पास China की हर hypersonic missile का मुंहतोड़ जवाब देने के लिए HSTDV से बनी hypersonic missile होगी। इसी के साथ हम इस टॉपिक को इस video में यहीं पर एंड करते हैं। हो सके तो अपने फीडबैक कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। हम इसी तरह इंडियन आर्म फोर्सेस से रिलेटेड वीडियोस लाते रहेंगे। video अगर अच्छी लगी हो तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर अति आवश्यक है, और घंटी के ऑप्शन को दबाना मत भूलिएगा, उसी से आपको हमारी नई वीडियो अपलोड्स की नोटिफिकेशंस मिलेगी। जय हिंद।